नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अनअकैडमी के आज के सेशन में। आज के सेशन में हम लोग देखेंगे कि मेंसुरेशन के क्वेश्चंस हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे। और यहाँ पे बैठे सभी लोगों से अनुरोध है कि, अ, पेन कॉपी लेके बैठ जाएं। ये मेरा एक छोटा सा एक इंट्रोडक्शन बेटा सामने देखा, अ, दिया हुआ है। इस वाले इंट्रोडक्शन को बेटा आप लोग पढ़ लीजिए। ये जो पहली रो में जो लिखा हुआ है ये वाले एग्जाम मैंने क्लियर बेटा किए हुए हैं। उसके बाद बेटा मैं चार बार मैं एसएसबी में दे चुका हूँ। उसके बाद में वन लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स मैं अपने लाइफ टाइम में मैं पढ़ा चुका हूँ। तो ये तो है मेरे बारे में जो है ना छोटा सा इंट्रोडक्शन केवल। अभी हम लोग बेटा, अ, डिफेंस एग्जाम पे अगर आप लोग जाओगे, टेलीग्राम पे अगर फॉलो करोगे तो you can follow me over on Telegram. Iconic plus का जो सब्सक्रिप्शन है वहाँ पे आपको मिलता है live classes, weekly test, structured courses, unlimited access. अगर आपको ये सभी सुविधाएं चाहिए तो बारह महीने का आठ सौ सात रुपये पर मंथ है, चौबीस महीने का बेटा फाइव एटी सेवन पर मंथ है। लेकिन बारह महीने का आपको सेवन ट्वेंटी सिक्स पर मंथ और चौबीस महीने का बेटा फाइव ट्वेंटी एट पर मंथ में आपको मिल जाएगा। अगर आप मेरा कोड इस्तेमाल करें ANPSIR, तो अगर आप लोगों को ये वाला डिस्काउंट चाहिए तो आप लोगों को बेटा मेरा कोड इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये रहा पहला क्वेश्चन मेंसुरेशन का आपकी आंखों के सामने। Try to solve this question और इस वाले क्वेश्चन को करने का प्रयास कीजिए। करिए ये वाला question. I am fine Spartan, how are you, how is everything going. ये बेटा ये वाला पहला क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन को देखो करने का तरीका अगर कहोगे तो फिर मैं बता दूंगा, वैसे आप लोग एक बार ट्राई करो। हर एक क्वेश्चन को करने का मैं आप लोगों को मैं दो मिनट में देना चाहता हूं, अगर उतने बीच में अगर आंसर आ गया तो गुड इनफ। बताइए what will be the answer of this question.
What will be the answer of this question everyone? Mukesh Latwal, A option. Okay आओ बेटा देख लेते हैं। अगर दो सिलेंडर है मेरे पास में जिनका वॉल्यूम इक्वल है, यानी कि इधर का बेटा जो, एक मिनट, कहाँ गया पेन, यहाँ है, इधर का बेटा जो मेरा pi r dash square h h होगा वो मेरे इधर के pi r square h dash के बराबर हो जाएगा, ये मतलब है। अब इसने कहा है कि जो इक्वल वॉल्यूम है, ठीक है, वॉल्यूम तो इक्वल है लेकिन जो हाइट्स है उनका वन रेशियो टू है, तो आपको बताना है कि रेशियो ऑफ रेडियस क्या हो गया, यानी कि यहाँ की हाइट अगर बेटा एक्स है तो यहाँ की बेटा टू एक्स है, तो आपको बताना है कि रेडियस का स्क्वायर क्या हो गया। बेटा पाई से पाई तो बेटा कैंसिल हो जाएगा, तो फिर रेडियस वन अपॉन रेडियस का स्क्वायर हो जाएगा बेटा टू अपॉन वन, यानी कि इसको अगर हम लोग स्क्वायर स्क्वायर को अगर हम लोग इधर ले जाएँगे तो रेडियस डैश अपॉन रेडियस का हो जाएगा रूट टू अपॉन वन, तो root two upon one is the answer of this question, ये आंसर हो जाएगा। अच्छा दूसरी बात है, किसी को अगर प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का अगर आइडिया होता तो हाइट का रेशियो अगर बेटा एक रेशियो दो है तो रेडियस स्क्वायर का रेशियो बेटा टू रेशियो वन होता, तो यहीं से ही मैं बता सकता हूं कि रेडियस का रेशियो बेटा रूट टू और वन होता। तो ये दो मेथड है आपके सामने, आपका मनो आप जिस भी मेथड को आप फॉलो कर सकते हो आप लोग बेटा फॉलो कर लेंगे। दोनों ही मेथड को इस्तेमाल करने में कोई बहुत बड़ा हमारा फर्क नहीं आ रहा है। आ, ये बेटा ये पीछे ऑपरेशन हुआ था तो उसका लगा हुआ है, है ना, ये पीछे में ऑपरेशन मेरा हुआ था उस चीज का बेटा लगा हुआ है, तो उसके उसको बॉदर आउट आप लोग बेटा मत कीजिए। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। चलिए आइए दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थोड़ा सा बेटा तेजी से करेंगे सवाल आप लोगों को, क्योंकि बेटा मैं दो मिनट में देना चाहता हूं, चाहे आपके आंसर्स आ जाएं चाहे ना आए, फिर भी मैं आप लोगों को दो मिनट में प्रोवाइड में कराना चाहता हूं। What will be the answer of this question? क्या आंसर होगा आपके क्वेश्चंस का, बताइए जल्दी देख के बताइए क्या आंसर हो जाएगा।
What will be the answer of this question? बताइए। चलिए आइए देखते हैं। एक हॉलो पाइप है जो कि मेरा 21 सेंटीमीटर लॉन्ग है और मुझे उसका डायमीटर उसका 8 सेंटीमीटर दिया हुआ है। यानी कि पाइप अगर बेटा होता है तो फिर पाइप आपका इस तरीके से आपको दिखता है, यानी कि इसका जो लंबाई है ये तो 21 मीटर है, लेकिन जो डायमीटर है वो आपका 8 सेंटीमीटर है। अब इसने ये वाली बात बताई कि बेटा डायमीटर भी ऐसे नहीं दिखता है, यहाँ पर इस तरीके से होता है, तो ये थिकनेस केवल होती है मेरे पास में। तो बेटा थिकनेस को अगर मैं यहाँ पे बनाऊँ, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल सर्किल होता है, तो एक्सटर्नल का इसने 8 दिया है अगर डायमीटर का, तो इंटरनल का बेटा डायमीटर का आपका कितना बन जाएगा 7। यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई का मतलब हो गया बेटा बाईस बटे सात, आर स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर, और यहाँ पे बेटा 21 से मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो ये तो मल्टीप्लाई होके बेटा 66 हो गया, लेकिन आर वन और are to का जो स्क्वायर हमें दिया है इसको हम लोग अगर बेटा लिखना चाहेंगे तो फिर चार प्लस साढ़े तीन और चार माइनस साढ़े तीन करके हम लोग लिख सकते हैं इसको। तो ये हो जाएगा बेटा thirty three into seven point five, और सेवन पॉइंट फाइव को अगर बेटा हम लोग अगर दो बार लेते हैं, दो बार ध्यान से सुनना, 7.5 को अगर हम लोग बेटा दो बार लेते हैं तो हमारा 15 हो जाता है। तो 7.5 को अगर हम लोग तुम्हारा थर्टी थ्री बार लेंगे या पंद्रह को अगर हम लोग अगर बेटा पंद्रह ही बार ले लेंगे तो ऑलरेडी बेटा वो साढ़े सात बेटा तीस बार हो गया, तो दो सौ पच्चीस तो वही हो जाएगा। और जो ना तीन बार के लिए बेटा पंद्रह और अलग से दो सौ चालीस और दो सौ चालीस के बाद में टू फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब बेटा टू फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव है मेरे पास में, यहाँ पे बेटा इसने एट ये दिया हुआ है, तो मैंने कहा कि एट यहाँ पे बेटा मल्टीप्लाई होगा, लेकिन इसने जो है ना ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के हिसाब से इसने दिया हुआ है, तो मैंने कहा कोई भी दिक्कत नहीं है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के भी हिसाब से अगर दिया हुआ है तो three point six nine six will be the answer of this question. So ये मेरा आंसर हो जाएगा three point six nine six will be the answer of this question, क्योंकि यहाँ पे बेटा इसने ये वाली चीज बेटा केजी में हमसे पूछी थी। चलो अगला सवाल देखो, थोड़ा सा बेटा तेजी से मैं सॉल्व मैं करूँगा, मैं आप लोगों को मैं करने का मैं पूरा मौका दूँगा, लेकिन मैं जब मैं सॉल्व करूँगा मैं थोड़ा स्पीड में मैं करूँगा, क्योंकि मैं ये देख चुका हूँ कि मैं जितना भी स्लो बताता हूँ तो बच्चे कटने लगते हैं। बताइए। अर्पित कुमार यादव बिल्कुल सही आपने बताया था। आराम से करो, आराम से करो, कोई जल्दबाजी नहीं है। What will be the answer? आराम से करिए।
बताओ बेटा क्या हो जाएगा? वेरी गुड बच्चे, very good, very good, awesome. आइए अब मैं करता हूं, अगर होगा भी तो फिर कैसे होगा ये देखते हैं। बेटा हमसे कहा गया है कि एक सिलेंडर है जिसकी हाइट है आपकी 12 सेंटीमीटर, डायमीटर अगर ये है तो रेडियस हमारा बेटे कितना हो जाएगा? तो आपने कहा कि सर रेडियस हमारा हो जाएगा 5 सेंटीमीटर। यार ये क्या हो रहा है आज सुबह से, पीछे भी होने लगा था वही वाला, क्या मतलब है? उतनी स्लाइडों पे आदमी लिखे ना या क्या ना करे, गॉड नोस क्या है। रुको एक मिनट, पता नहीं क्या है ये। चलो बेटा इसको लाओ, आगे लाओ, लेते हैं, यहां पर लाओ, मैं ले रहा हूं इस वाले क्वेश्चन को। हाँ चलो देखो, ये कह रहा है कि आपका जो हाइट है वो तो 12 है, लेकिन आपका डायमीटर जो है वो 10 है, तो फिर रेडियस बेटा कितना हो जाएगा? 5। एक कोनिकल कैविटी काटी गई है जो डायमीटर और हाइट बिल्कुल सेम है, तो आपको वॉल्यूम ऑफ बचे हुए उसका बताना है। तो बेटा ये मेरे पास में समझो एक ये सिलेंडर है।
ठीक है, और यहाँ से एक इसने कोन एक काट दिया। अब ये कह रहा है बाकी का ये जो बचा हुआ पार्ट है इसका एरिया बताओ कितना होगा। मैंने कहा एक बात समझो कि सिलेंडर का एरिया होता है ये, माइनस इससे कर रहे हो तुम एक तिहाई पाई आर स्क्वायर एच, यही तो कर रहे हो जहाँ पे कि रेडियस और हाइट बराबर है, तो बेटा बचेगा कितना, दो बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। बस बेटा पाई आर स्क्वायर एच की वैल्यू हमें क्या दी गई है, तो आपने निकालना शुरू किया कि दो बटे तीन इंटू बाईस बटे सात इंटू रेडियस का स्क्वायर हमें बेटा पांच इंटू पांच दिया गया है और हाइट हमको बेटा बारह दी गई है। बस बेटा पच्चीस ये हो गया, पच्चीस को बेटा बारह बार हमने ले लिया है, तीन सौ हो गया, तीन सौ को हमने बेटा चवालीस बार ले लिया है, तो वहां पे ये हो गया। और नीचे पे बेटा ये तीन दिया है तो इसको यहाँ पे ये वाला चार बार काट दो, पच्चीस चौक चौ चवालीस सौ हो रहा था, फोर फोर डबल जीरो, और ये अपॉन में हो गया बेटा सेवन, तो six two eight five seven will be the answer of this question. आपको अगर सॉल्व भी करके अगर देखना हो तो फिर आप देख लीजिएगा, वैसे चवालीस सौ आंसर आ जाएगा बेटा आपका। अगला सवाल देखिए, क्या बताया जाए, करिए इस वाले क्वेश्चन को, try to solve this question, solve कीजिए। What will be the answer of this question? आराम से करिए।
बताइए क्या होगा आंसर? चलो आओ भाई देखते हैं। बहुत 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 लंबा बेटे टाइम ले रहे हो आप लोग, है ना। रेडियाई इसने दिया गया है दो बेसिस का जिनका रेशियो है बेटा तीन रेशियो दो और हाइट का रेशियो है बेटा एन रेशियो वन, लेकिन वॉल्यूम जो है ए का वो तीन गुना है बी से। तो मैंने कहा एक बात समझो, ए का वॉल्यूम हम लोग लिख लेते हैं पहले, पाई आर स्क्वायर की बजाय बेटा तीन का स्क्वायर हम लोग यूज करेंगे और एच की बजाय बेटा एन को हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अरे यार, एन को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलो।
Pi into nine into N. अब ये वाला अमाउंट हमारे अगले अमाउंट का तीन गुना है, जो कि है pi into four into one. Pi R square H हो गया, पाई से बेटा पाई काट दोगे। उसके बाद में बेटा एन की वैल्यू की अगर बात होगी तो ये बेटा चार बटे नौ आ जाएगा, ये इस तरीके से, है ना। और यहाँ पे बेटा ये वाला तीन आपका विराजमान है ही, तो ये वाला तीन इसको काट देगा, यानी कि एन की वैल्यू हो जाएगी बेटा four by three. So four by three is the answer of this question. बस केवल बेटा इतना सा करने से आपका सवाल का आंसर खत्म हो जाता है। तो इन सब बातों के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट कीजिए, सवाल आपके बेहद आसान है। करिए अगला, ये रहा आपकी आंखों के सामने, करिए आराम से, आराम से करिए। What will be the answer of this question? कोई जल्दबाजी नहीं है। What will be the answer?
What will be the answer of this question? चलो आओ देखते हैं अब ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे। दो आयरन शीट है, स्फेरिकल शेप में है, हर एक का डायमीटर बेटा छह सेंटीमीटर है, जिनको कि पानी में डुबाया जाता, पानी में डुबोया जाता है। सॉरी एवरीवन, तबीयत खराब है, ऑपरेशन हुआ है, वायरल भी चल रहा है, साइनस भी बिल्कुल ऊपर है, क्या मैं बताऊं, मेरी हालत खराब है और पढ़ाना भी जरूरी है, सारे काम एक साथ में चल रहे हैं, तो थोड़ा सा आप लोग मेरे साथ में साथ बनाए रखें क्योंकि दिक्कत तो चल रही है मुझे। चलो, two iron sheets of spherical in shape. बेटा अब देखो आयरन शीट्स है, स्फेरिकल है शेप में, डायमीटर इनका छह सेंटीमीटर, तो बेटा चार बटे तीन पाई आर क्यूब सीधे से लगाओ यहाँ पे पहले, तो बेटा दो क्यूब तो तुम्हारे कट जाएंगे, यानी कि यहाँ पे नाइन पाई तुम्हारे पास में बच जाएगा, नौ इंटू चार यानी कि हो गया बेटा छत्तीस पाई। पाई को बाद में एडजस्ट करते रहना होगा। अब इसको डुबोया जाता है एक सिलेंड्रिकल वेसल में जिसका रेडियस है छह सेंटीमीटर, यानी कि इस गेंद का भी रेडियस है छह सेंटीमीटर, अब ये जिसमें डूबने जा रहा है उसका भी रेडियस है छह सेंटीमीटर। मैंने कहा बहुत बढ़िया बात है। The level of water in the vessel will be raised by, कोई दिक्कत नहीं है भाई, पानी उतना ही ऊपर जाएगा सिलेंड्रिकली जो इसका वॉल्यूम है। इसका वॉल्यूम क्या है, छत्तीस पाई। यहां पे हमने क्या लिखा है, पाई आर स्क्वायर। रेडियस बेटा इसका क्या है, छह, डायमीटर इसका क्या था, छह, तो छह इंटू छह इंटू हाइट। अब बेटा मैंने ये तो काट दिया, अब बेटा हाइट मेरे पास में क्या बचेगी, वन बचेगी, बस खत्म हो गया बेटा क्वेश्चन। तुम लोग किस बात के लिए बैठे सोचते रहते हो, किस बात का आप लोग इंतजार करते रहते हो और क्या अपने छोटे से दिमाग में लिए बेटा बातें तुम लोग सोचते रहते हो। Bunty Singh, you are definitely going to make it, definitely you are going to make it. Bunty Singh, OTA score अगर 103 है, आईएमए आपका है CDS 2 में 2021 के, बेटा you are definitely gonna make it. एक आध क्वेश्चन अगर इधर उधर अगर होगा तो होगा, नहीं तो otherwise you are gonna make it. मेरे हिसाब से 139 इज अ फाइन स्कोर, ठीक स्कोर है, लेकिन बेटा कट ऑफ के आस ही पास में रहोगे, इतना ज्यादा कोई ऊपर ऊपर नहीं जाने वाले हो। बाकी एक दिन बेटा लगा लेते हैं, कट ऑफ वगैरह का डिस्कशन कर लेते हैं, लेकिन कोई नीड नहीं है यार। ये कट ऑफ का डिस्कस करके करोगे क्या यार, पेपर तो दे आयो। पता नहीं मुझे, मेरे को अपने ही टाइम से ये सब बातें मुझे सुहाती ही नहीं है कि लाओ बैठ के मैं कट ऑफ का डिस्कशन मैं करूं। मार्क्स आ रहे हैं फिर बस मैं करता हूं इंतजार बहुत लंबा सा कि कब आएगा स्कोर कार्ड, और उसी दिन फिर मैं टेंशन लेता हूं कि अब मेरा हो रहा है सिलेक्शन कि नहीं हुआ। खैर अब तो काफी टाइम हो गया है उस चीज को दिए हुए, उस बारे में सोचे हुए, it's been a long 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 time. करिए आप लोग, करिए। बताओ बेटा बताओ, what will be the answer of this question?
हाँ भाई अब देखो, देखो कर्व्ड सरफेस एरिया, अच्छा ये तो अभी कर ही रहे हो, करो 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 करिए। What will be the answer of this question? चलिए आइए देखते हैं।
आइए लेट्स हैव अ लुक क्या होगा बेटा। कर्व्ड सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया एक सिलेंडर का जो दिया है वो हमें वन रेशियो टू में दिया है और कह रहा है कि हमें बताना क्या, अ, टोटल सरफेस एरिया इसका 616, तो इसका वॉल्यूम बताओ कितना होगा। मैंने कहा भाई देखो टोटल सरफेस एरिया में क्या होता है कि टू पाई आर स्क्वायर भी जुड़ा होता है प्लस टू पाई आर एच भी जुड़ा होता है, और यही होता है आपका कर्व्ड सरफेस एरिया। अब इसने कहा है कि टोटल सरफेस एरिया है 616, यानी कि 308 ये होगा और 308 ये होगा। तो मैंने कहा कि भाई रेडियस तुम निकालोगे यहां से और हाइट तुम निकालोगे यहां से, और फिर उसके बाद में बेटा रेडियस में जाके तुम हाइट को पुट करोगे, या फिर पाई आर स्क्वायर कितना हो जाएगा। तो आपने कहा कि सर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा मेरा 154। मैंने कहा 154 ही होगा ना मेरे भाई, देखने दो एक बार। 1 ये हो गया, 5 वो हो गया, 54, हाँ 154 हो जाएगा। तो रेडियस हो जाएगा सर आपका 7। अब इसी को बेटा यहाँ पे आओगे दो बाईस बटे सात इंटू सात इंटू एच अगर आप रखोगे सो दिस विल बिकम 308। तो ये 7 से 7 ये कट जाएगा, 11 से काटोगे तो 28 बार में चला जाएगा, 2 यहाँ पे या 4 से काटोगे तो 7 में चला जाएगा, यानी कि हाइट तुम्हारी कितनी आ गई 7 सेंटीमीटर। तो फिर इसने क्या पूछा था, इसने मेरे से वॉल्यूम पूछा था। तो मैंने कहा भाई पाई आर स्क्वायर कितना है 154। अब बेटा पाई आर स्क्वायर पता है तो एच से बेटा मल्टीप्लाई कर दो तो साइलेंड्रिकल का तुम्हारा वॉल्यूम भी आ जाएगा। तो 15 सते बेटा कितना हो जाता है, तो फिर आपने कहा सर 15 सेवन जा हो जाता है हमारा, या कर ही लेते हैं 28 का 8 लिखा और 15 सेवन जा आपका कितना हो जाता है एक सौ पाँच छह सात वन जीरो सेवन एट। देखो कोई क्या ऑप्शन है, आपने कहा हाँ सर ऑप्शन डी है। मैंने कहा option D is the answer of this question. पता नहीं क्यों नहीं कर पा रहे हो तुम लोग ये सब क्वेश्चंस, बेकार बेकार से यार क्वेश्चंस है। मैं क्या बताऊं, परेशान हूं मैं खुद से, तुम लोगों से भी, अपनी जिंदगी से भी, बड़ा थका हारा महसूस करता हूं आजकल। एक तो ये नाक, सर्दी, जुकाम, साइनस मुझे और ऑपरेशन, सर दर्द फटा जा रहा है बिल्कुल। What will be the answer of this question?
What will be the answer of this question? What will be the answer of this question? चलो आओ बेटा देखो, जो डायगोनल है क्यूब का, क्यूब होता है बेटा कुछ ऐसा, इसका जो डायगोनल होता है वो इस वाले छोर से या आगे वाले छोर तक का होता है। जो डायगोनल होता है बेटा क्यूब का, उसकी खासियत होती है एक। क्या खासियत होती है? जैसे स्क्वायर का अगर डायगोनल अगर आपको ए स्क्वायर अगर आपको पता है तो फिर वो होता है बेटा आपका रूट टू ए, है ना, यही होता है डायगोनल। अब आप ये सोचो कि रूट टू ए तो बेटा केवल इतना हो गया, अब आपको बेटा जाना किधर था, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ये वाला पूरा आपको जाना था, और आपको यहाँ से यहाँ तक की आपको दूरी रूट टू ए पता है, तो यानी कि आप रूट टू ए में आप रूट टू ए में आप बेटा एक और आप जोड़ने की आप कोशिश करोगे, दोनों का आप स्क्वायर आप करोगे तो फिर यहाँ पे टू ए जो होगा ये स्क्वायर, फिर जो ना ए का स्क्वायर, यानी कि रूट थ्री ए आपका बेटा डायगोनल का फॉर्मूला बन जाता है जो इसका क्यूब का होता है। वैसे आपको ये वाला फॉर्मूला डायरेक्टली रटा हुआ होना चाहिए कि जो क्यूब का डायगोनल होता है वो होता है आपका रूट थ्री ए। बेटा रूट थ्री ए की वैल्यू हमको बेटा दी गई है कितनी, बारह। तो बेटा रूट थ्री ए बराबर अगर मेरे पास में अंडर रूट बारह है, यानी कि root three A is equal to root three into root चार, यानी कि ए इज इक्वल टू हो गया दो। तो कोई अगर पूछे कि हमसे वॉल्यूम क्या होगा तो वॉल्यूम हो जाएगा ए का क्यूब यानी कि एट सेंटीमीटर क्यूब। तो eight centimetre cube will be the answer. Option A is the correct answer of this question. दूसरा अगला क्वेश्चन लगाओ। What will be the answer of this question? आज बहुत फास्ट आज क्वेश्चन आज चलना है, मुझे ऐसा लग रहा है। और मेरी तबीयत बहुत खराब है। लेट्स होप कि मैं शाम वाली क्लास ले लूं। What will be the answer of this question?
What will be the answer of this question? चलो आए देखते हैं। एक वाटर टैंक है जो कि हमें 200 मीटर लंबा 150 मीटर चौड़ा दिया है। एक क्रॉस सेक्शन पाइप है जो कि 0.3 मीटर, 0.2 मीटर 20 किलोमीटर पर आवर के रेट से पानी फेंक रहा है। तो आपको ये बताना है कि वाटर लेवल क्या होगा 8 मीटर, मतलब कितने टाइम में हो जाएगा। मैंने कहा ओके। मैंने कहा देखो प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है कि ये 20 किलोमीटर पर आवर जो है इसको बेटा मैं लिख लेता हूं 20,000 मीटर पर आवर, ठीक है। अब इससे अब क्या होगा कि ये भी जो मीटर है, ये भी जो मीटर है, ये सभी लोग बेटा मीटर में हो जाएंगे। तो आपने कहा ठीक है सर, तो ये हो जाएगा 3 2 4 और 4, ये 12, 12 तो ये हो गया, 20,000 के दो ये 1200 के ये लगा दिए। अब आप कहोगे सर आपने बारह ही सौ लगाए जबकि दो जीरो आगे और आने थे। मैंने कहा बेटे दो जीरो आते, बिल्कुल आते, लेकिन ये वाले डेसिमल ना इनके पीछे के दो जीरो खा जाएंगे, तो ये तो नहीं काम चल पाएगा। अब यहाँ पे मेरे पास में क्या है 200, यहाँ पे मेरे पास में क्या है 150, और यहाँ पे मेरे को कुछ पता नहीं है कि 8 मीटर, चलो 8 मीटर पकड़ लेते हैं। टाइम अपने को बताना है कि इस काम में कितना लगेगा। मैंने इसको मैंने काट दिया है यहाँ से 6 बार, और इधर से बेटा जब मैंने देखा इसको तो फिर ये वाला आपका कट जाएगा 25 बार। लेकिन ये सब बेटा किसमें है, मीटर क्यूब में। अपना यहाँ पे ये सब क्या दिया हुआ था, तो ये सब हमें बेटा दिया हुआ था किलोमीटर में, ठीक है। तो किलोमीटर में बेटा जब हमें चेंज करना होगा तो हमें यहाँ पे ऑलरेडी जो है ना पहले से हमें जो है ना 1000 मिलेगा, जिसको हम लोग बेटा काटेंगे यहाँ से बेटा 4 बार, यहाँ से ये वाला बेटा 5 बार, तो फिर 50 R will be the answer of this question. Option A will be the answer of this question. खत्म हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। ये सब चीजें जबकि मैं पहले मैं आप लोगों को मैं बता चुका हूं कि कैसे क्या करनी है। खैर कोई दिक्कत नहीं, आज की पूरी क्लास ही मुझे लग रहा है वेस्ट चली गई है।
कोई सेंस नहीं बन पा रहा है मेरा। करिए।
What will be the answer? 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 चलो आओ देखते हैं, उसके बाद में बेटा लास्ट क्वेश्चन होगा। एक कोन है जिसका हाइट हमको बेटा 15 दिया गया है, जिसका बेस का डायमीटर हमें 30 है, लेकिन बेस का रेडियस बेटा 15 हो जाएगा। एक स्फेयर से निकाला जाता है जो कि 15 सेंटीमीटर है, ठीक है। उसका वुडन स्फेयर का रेडियस बेटा कितना है, 15 सेंटीमीटर, यानी कि चार बटे तीन पाई आर स्क्वायर, सॉरी एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, यानी कि पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू पंद्रह आप यहाँ पे करोगे, और यहाँ पे बेटा आप चार बटे तीन पाई आर क्यूब आप करोगे, और आपको इसी चीज का बस केवल प्रतिशत निकाल देना है। तो ये, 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 ये कट जाएगा, एक बटा चार है, यानी कि ये इसका पच्चीस परसेंट है। तो फिर कितना एरिया वेस्ट हो गया है, 25, और बचा कितना है आपके पास में, 75। क्योंकि बेटा आपने एक स्फेयर से अगर एक गोले से कोन बनाया है तो आपके पास से हर कंडीशन में, आपके पास से हर कंडीशन में वो कोन जो है वो आपका काम का एरिया है, बाकी सब आपका वेस्टेड हो जाता है। ठीक है, चलो लास्ट क्वेश्चन। अच्छा लास्ट ही स्लाइड पे है। Okay let's see last question for today. करो भाई करो। What will be the answer of this question? Do it. What will be the answer? Final question for today. What will be the answer, my dear? What will be the answer? चलो आओ देखते हैं। रेडियस है जिसका बेस है, हाइट है राइट सर्कुलर कोन का, वो बेटा पाँच रेशियो दो है, यानी कि राइट सर्कुलर कोन अगर मैं पकड़ता हूं तो पाँच इंटू पाँच इंटू हाइट का बेटा मैं बारह में लिख दूंगा, बाकी ये आर है, ये आर है, ये वाला बेटा हाइट है। द वॉल्यूम ऑफ कोन जो है वो तीन सौ चौदह है, दो बटे सात सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। The slant height of the cone will be the radius of the base and height of a right circular cone. Okay ठीक है भाई, अब देखो, अब इन्होंने मेरे से कहा है कि रेडियस और हाइट का रेशियो क्या है, तो ये हो गया है बेटा फाइव एक्स, तो हाइट जो है वो आपकी हो जाएगी ट्वेल्व एक्स। तो बेटा स्लैंट हाइट जिसे हम लोग एल कहते हैं वो कितनी हो जाएगी, थर्टीन एक्स। बात खत्म, क्योंकि बेटा उसने तो वॉल्यूम आपको दे दिया है ना, if the volume of the cone is तीन, ये हो गया दो बटे सात, तो बेटा आपको तीन सौ चौदह और ये सब आपको बेटा नहीं करने की जरूरत है, आपको बस केवल एक ऐसा नंबर आपको देखने की जरूरत है जो कि तेरह का गुणांक को केवल एक ही नंबर है, तेरह का गुणांक। तो option B is the answer of this question. बस खत्म हो जाएगा। केवल आपको बेटा तेरह का गुणांक देखने की जरूरत है और कुछ भी नहीं देखने की जरूरत है। तो बेटा आज के लिए इतना। आप लोग इस वाले सवाल का आप लोग जवाब बताएं, आपके पास में दो minute. So try to solve this question, आराम से करिए, बिल्कुल आराम से कीजिएगा क्वेश्चन, बिल्कुल आराम से बेटा आप लोग क्वेश्चन को करिए।
चलिए आइए देखते हैं ये वाला क्वेश्चन अब हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे। हमें दिया है कि एरिया ऑफ स्क्वायर हो गया है, हमको बेटे इस तरीके से दिया गया है कि आपका एरिया ऑफ स्क्वायर हो गया और रेक्टेंगल हो गया है जो कि इक्वल है। यानी कि यहाँ पे चाहे मैं ऐसे करके मैं डिब्बा बना दूं, चाहे मैं इस तरीके से करके आयत बना दूं, दोनों का जो एरिया आएगा वो आपका बिल्कुल इक्वल आएगा। तो इसने कहा है कि जो लेंथ है रेक्टेंगल की, वो लेंथ जो साइड है स्क्वायर की, मैं ए और ए मान लेता हूं, तो जो लेंथ है रेक्टेंगल की वो उससे पांच ज्यादा है, लेकिन इसकी जो चौड़ाई है वो तीन कम है। तो अब आपको बताना है कि पेरीमीटर क्या होगा। मैंने कहा ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा ए प्लस फाइव और ए माइनस थ्री। मैंने कहा डायरेक्टली इसका बेटा निकाल लेते हैं, तो फिर ए स्क्वायर प्लस का फाइव ए माइनस का थ्री ए माइनस का पंद्रह, इस तरीके से करके हो जाएगा। यानी कि हमें यहाँ पे पता है कि टू ए की वैल्यू बराबर है आपके बेटा पंद्रह, तो ए की बराबर हो जाएगी बेटा साढ़े सात। तो ए की वैल्यू अगर हम लोग साढ़े सात रखेंगे रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकालने के लिए, तो ये वाली लाइन हो जाएगी बेटा आपकी साढ़े बारह और ये वाली लाइन हो जाएगी बेटा आपके साढ़े चार। साढ़े चार और साढ़े बारह को आपस में जोड़ेंगे तो फिर बेटा सत्रह हो जाएगा और सत्रह का दुगना हो जाएगा आपका पेरीमीटर, यानी कि thirty four will be the answer of this question. Option D is the answer of this question. अभी आप लोग ये बताइए कि आप लोगों को ये वाला मेथड अगर आप लोगों को समझ में आया है तो, तो आप आगे के क्वेश्चंस भी आप लोग सॉल्व कर पाओगे, अदरवाइज आपको बेटा आगे के क्वेश्चन सॉल्व करने में काफी दिक्कत महसूस होगी। मैं आपको ये वाली चीज बिल्कुल फ्रैंकली बता रहा हूं, काफी दिक्कत बेटा महसूस हो सकती है आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में।
ये आपका चल क्यों नहीं रहा है जी? आपको आगे के क्वेश्चंस बेटा सॉल्व करने में काफी आपको इशू महसूस हो सकता है, काफी दिक्कत महसूस हो सकती है, तो आपको इतनी चीजें आनी चाहिए। एक्चुअली मैं बेटा किसी और लिंक पे ये वाला रन कर रहा था, लेकिन चलिए ठीक है, उसमें कोई भी बुराई नहीं है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। करिए बेटा, ये दूसरा क्वेश्चन है, करिए बैठ के आप लोग। अगेन आपके पास में बेटा दो से ढाई मिनट है इस सवाल को सॉल्व। जल्दी बताइए what will be the answer of this question. Perimeter आपको रोम्बस का 240 दिया है, डिस्टेंस बिटवीन दो पैरेलल साइड बेटा आपको 20 दिया, आपको एरिया ऑफ रोम्बस बताना है।
आइए अब देखते हैं कैसे करेंगे। Let's have a look. यहाँ पे हमको बेटा दिया गया है कि पेरीमीटर ऑफ रोम्बस है, रोम्बस जो होगा हमारा वो कुछ इस तरीके से ड्रॉ हो जाएगा। ये 240 है, यानी कि ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा, ये भी 60 होगा। इसने कहा पैरेलल जो लाइन्स है उनके बीच की दूरी बेटा इधर से तो 20 है। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। अगर ये वाली चीज बेटा 20 है तो यहाँ पे बेटा मिडिल पॉइंट पे आपका बेटा शून्य हो जाएगा। तो आपने कहा हाँ सर। मैंने कहा बेटा मिडिल पॉइंट पे अगर ये वाला अगर मेरा शून्य हो जाएगा तो इधर से भी ये वाला बेटा कितना रहेगा, तो आपने कहा सर 20 रहेगा, यानी कि 10 और 10 हो जाएगा। इधर से बेटा 60 और 60 है, यानी कि रोम्बस हमें जो नजर आ रहा है वो कुछ इस तरीके से बेटा वो नजर आएगा, ठीक है ना। मतलब ये फैला हुआ ये बहुत ज्यादा होगा, यूँ करके इस तरीके से करके होगा, तभी बेटा ये वाली आपकी लेंथ इस तरीके से आपकी स्टैब्लिश हो पाएगी, अदरवाइज आपकी नहीं हो पाएगी। तो एक साइड का बेटा आपका, अ, 60 है, एक साइड का बेटा आपका 10 है, तो 60 और 10 को बेटा अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो फिर ये वाला एरिया निकल आएगा। तो 60 और 10 को बेटा मल्टीप्लाई करने से हमारे पास में बेटा 600 आ रहा है, और 600 को अगर हम लोग बेटा यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सारी जगहों पे ले लेंगे, यानी कि इंटू 4 कर देंगे, तो फिर 2400 इज द आंसर। तो 2400 square metre is the answer of this question. बस खत्म हो जाएगा इस वाले तरीके से। अगला वाला बेटा क्वेश्चन देखिए। देखिए मैं आप सभी लोगों से मैं अनुरोध करूँगा कि आप लोग प्लीज थोड़ा सा, आ, सोच समझ के चीज़ों को करें, थोड़ा सा इत्मीनान से बेटा चीज़ों को करें, क्योंकि आपके लिए बेटा बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ये सब चीज़ें। तो अगेन आप लोग बेटा 2 मिनट का समय लीजिए, पूरे अपने बेटा मन से सोचिए और उसके बाद ही में आप लोग आंसर कीजिएगा। What will be the answer of this question? आराम से बताइए।
What will be the answer of this question? What will be the answer of this question? चलो आओ देखते हैं। एक स्फेयर है जिसे दो हेमिस्फेयर में मैंने काट दिया, यानी कि मेरे पास में इस तरीके का एक गोला था, मैंने उसको दो ऐसे गोलों में मैंने तब्दील मैंने कर दिया है, ठीक है। फिर आपने कहा है कि it takes eight bowl full of, uh, to fill a conical glass, यानी कि इनमें से एक को मैं यूज करूँगा और एक कोनिकल ग्लास को मैं फिल में कर दूँगा इसको, ठीक है, जिसका रेडियस है आपका 6 सेंटीमीटर और हाइट है इसकी 12 सेंटीमीटर। तो ये हो गया बेटा आपका 6, ये हो गया आपका 12। इसने कहा रेडियस ऑफ स्फेयर क्या होगा, तो मैंने कहा बेटा कितने स्फेयर ले रहे हो, तो आपने कहा 8 ले रहे हैं, इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा चार बाई तीन पाई आर क्यूब, और यहाँ पे हम जो ले रहे हैं आपके, अ, कोनिकल फ्लास्क ले रहे हैं एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। अब मुझे यहाँ पे पाई से पाई बेटा पहले तो मैं काट दूँगा, एक बटे तीन से एक बटे तीन काट दूँगा, और आर स्क्वायर की जगह पे बेटा मैं 36 लिख सकता हूँ, एच की जगह पे मैं 12 लिख सकता हूँ। तो बेटा यहाँ पे आठ इंटू चार इंटू आर क्यूब बेटा पहले से है, तो इसकी वजह से मैं करूंगा क्या कि मैं इसको उठा के पहले बेटा मैं 4 से मैं काटूँगा 3 बार।
और तीन बार बेटा जैसे ही मैं इसे मैं चार से मैं काटूँगा, क्योंकि बेटा फोर थ्री आ गया इस तरीके से, ठीक है, रेडियस हमें बेटा छह ही दिया गया था, तो मैंने कहा कि अब जैसे ही मैं इसको मैं काटूँगा यहाँ पे तो ये एट ये इस तरीके से मेरे पास में ये वाला बचेगा, यानी कि ये लिखा है छह इंटू छह, ठीक है। अब मैंने आपसे मैंने कहा ये कोनिकल फ्लास्क को आप भरने के लिए जा रहे हैं जिसकी हाइट है बारह सेंटीमीटर। आपने एक बाउल को लिया, आपने आठ बाउल्स में आपने तोड़ा, आपने कहा हाँ, तो मैंने कहा यहाँ पे तो स्फेयर बेटा पूरा पूरा लिए हुए हो ना, तो इस वाले स्फेयर को भी तो हम लोग आधा करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही बेटा इसको मैं आधा करूँगा चार से, ये चार को बेटा नौ से काट देगा, तो नौ इंटू तीन मेरा बराबर हो जाएगा आर क्यूब, तो आर की वैल्यू मेरी कितनी हो जाएगी तीन। तो बस केवल बेटा इतना सा आपको करना था कि चार बटे तीन पाई आर क्यूब जो होता है ये हमारा बेटा area of sphere, volume of sphere होता है, हमें उस वाले वॉल्यूम को गिरा देना था। बाकी अब आप लोग बेटा अगला क्वेश्चन अपने आप करें। इस वाले क्वेश्चन को करने का आपके पास में खूब समय है, अपने समय का सदुपयोग करें कृपया करके, अपने समय का पूर्णतः इस्तेमाल करें। चार क्वेश्चंस बेटा हो चुके हैं, स्पीड आपकी ठीक ठाक सी चल रही है। I will request to utilize your time. I will request to utilize your time. What will be the answer? What will be the answer of this question? What will be the answer of this question?
आराम से बताइए। What will be the answer of this question? चलो बेटा आओ देखो, ये वाला देखो, वहां पर तो आग लगा दी है लोगों ने। खैर छोड़ो, आप लोग यहाँ पे देखिए भाई, देखो आठ मीटर लिखा है इसे सेंटीमीटर में करो, ये सात मीटर लिखा है इसे सेंटीमीटर में करो, ये छह मीटर लिखा है इसे सेंटीमीटर में करो। अब मेरे वुडन बॉक्स का डायमेंशन ये है, लेकिन जिस रेक्टेंगुलर बॉक्स से तुम डाल रहे हो उसका डायमेंशन है आठ इंटू सात इंटू छह। अब ये पहले ही से बेटा सेंटीमीटर में है, लेकिन ऊपर वाला पहले से मीटर में था, तो मीटर को बेटा सेंटीमीटर में मुझे चेंज करना पड़ेगा। अब की बारी इसको काटेंगे तो इसका answer double zero double zero double zero ऐसे करके आ जाएगा, यानी कि ये कितना हो रहा है, दस लाख सेंटीमीटर क्यूब। इकलौता ऑप्शन यहां पे ये दस लाख ये विराजमान है, तो option four is the answer of this question. खत्म हो गया, ज्यादा कुछ आपको करना ही नहीं होता इन सब चीजों में। आप लोग बेटा चीजों को समझ नहीं रहे हैं, बहुत आसानी से पेपर निकल सकता है, लेकिन आप में रेगुलरिटी होनी चाहिए। जब तक आपकी रेगुलरिटी नहीं है तब तक कोई मतलब नहीं है इन सब चीजों। करो अगला सवाल, इसको देखो और करो।
What will be the answer of this question? आओ बेटा आओ, देखते हैं अब ये वाला सवाल कैसे होगा। रेडियस हमें दिया हुआ है, किसी भी कोन है यार, पहले तो पेन मैं डार्क में कर लेता हूं, पता नहीं ये वाला कौन।
मेरे पास में ये कोन है, इसका बेटा रेडियस हमको दिया गया है सात, आपने कहा ठीक है। कर्व्ड सरफेस एरिया यानी कि पाई आर एल कोई मेरे से कह रहा है, है सर आपका 550, मैंने कहा ठीक है, यानी कि बाईस बटे सात इंटू सात इंटू एल बराबर हो जाएगा मेरा 550। तो फिर इसको इससे काटा मैंने, ये 11 से मैंने काटा, ये वाला 50 बार आएगा, तो एल आएगा बेटा 25, रेडियस मेरा दिया हुआ है सात। अब तुम्हें ये वाली बात पता है या नहीं पता है कि ये 25 है ये सात है, तो ये हर कंडीशन में बेटा 24 होगा। इसको कहा जाता है पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स। पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स बेटा तुम्हें कम से कम 100 तक की याद होनी चाहिए। जब तक तुम्हें बेटा 100 तक की पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स नहीं याद है तब तक मैं तुम्हें बहुत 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 ज्यादा दिक्कत आने वाली है एग्जाम के अंदर, आई कैन एश्योर यू. 100 तक की बेटा तुम्हें ऐसे ही याद होनी चाहिए, मतलब कि कोई कुछ भी बोले तो फिर तुम उसे बता सको। अब इसने पूछा क्या था, वॉल्यूम ऑफ कोन, यानी कि एक बटे तीन हो जाएगा, पाई का मतलब हो जाएगा बाईस बटे सात इंटू सात इंटू सात इंटू चौबीस, ठीक है। एक सात को इधर से काट दो, आठ इधर से काट दो, सेवन एट जा हो जाएगा बेटा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स हो जाएगा तुम्हारा। कितनी बार मैं इसे मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा 616, और 616 को अगर मैं दुगना में करूंगा तो फिर वो हो जाएगा तुम्हारा कितना, दो तीन बारह, बारह सौ बत्तीस। तो 1232 will be the answer of this question. अब मैंने इतनी जल्दी कर दिया ये बेटा, ये तुम्हारे बस का काम नहीं है, है कि नहीं भाई? बिल्कुल सिंपली इस बात को समझो कि मैंने इतना जल्दी कर दिया है और आपकी आंखों के सामने मैंने सॉल्व करते हुए मैंने कर दिया है, लेकिन ये काम आपके मत, आपके बस का है नहीं इतना फास्ट करना, क्योंकि आपको नहीं तो ये नहीं पता होगा। तो आप यहाँ पे आप 25 का स्क्वायर माइनस सात का स्क्वायर ये सब आप लोग करोगे। मानो किसी तरीके से आप 484 आप निकाल भी लो तो कम वक्तों आधों को यही नहीं पता होगा कि ये 24 का स्क्वायर है, तो <coughs> आपको इसका दुगना टाइम लगेगा। मैंने कहा लेकिन जितना टाइम मुझे अभी लगा है, मैं इसी समय का <coughs> इसी समय का बेटा मैं एक बटा तीस टाइम में ये वाला सवाल मैं कर दूंगा, एक बटे तीस, यानी कि मैं आपसे कह रहा हूं मात्र और मात्र मुझे बस 3 से 4 सेकंड्स मुझे चाहिए। मैंने कहा मेरा ऑप्शन ऐसा होगा जो 7 से जो डिवाइड हो जाए, ये नहीं हो पाएगा, ये नहीं हो पाएगा, ये नहीं हो पाएगा, केवल यही होगा। आपने कहा सर आपने ऐसा क्यों किया कि 7 से डिवाइड? मैंने कहा यार एक बात बताओ, अच्छा दूसरी बात है, मुझे ऐसा ऑप्शन चाहिए जो 11 का गुणांक हो, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, केवल ये है।
तो आपने कहा सर 11 का गुणांक क्यों? मैंने कहा भाई जब तुम मेरे से बात करते हो कोन के वॉल्यूम की, उसमें पाई आता है, पाई आता है तो 22 आता है, 22 का मतलब उसके अंदर बेटा 11 भी होना चाहिए। अब 11 अगर होगा तो बेटा वो एक ही तरीके से हो सकता है जब वो 11 का गुणांक हो, ठीक है। तो मेरी पूरी डिजिट जो आती है वो 11 का गुणांक है। यहां भी देखो बेटा 11 को कोई काट नहीं पाया है तो फिर ये आगे जाएगा ही जाएगा। तो ये तरीका, ये मेरा सिग्नेचर मूव है, समझो। इस वाले को करो आराम से, इसको करो बिल्कुल आराम से, बिल्कुल इत्मीनान से करना है। तुम्हारे पास में बेटा ढाई मिनट का समय है। ढाई मिनट तक कृपया करके आप अपने पेन पे पेपर चलाते रहें, तभी आपसे कुछ होगा। मैं गिन रहा था कि कितने और क्वेश्चंस बाकी हैं, कितने हो चुके हैं। तो यू हैव 2.5 मिनट्स। मैं कुछ नहीं बोलूंगा बेटा 2.5 मिनट तक, हो सकता है बीच में एक आध बार मैं बोल दूं, जल्दी करो। जल्दी बताइए।
What will be the answer? What will be the answer? What will be the answer of this question? चलो बेटा, तुम्हारा टाइम खत्म हो चुका है। ये कह रहा है कि ड्रॉप जो है मेरी स्फेरिकल है, उसका डायमीटर जो है वो एक बटा दस है सेंटीमीटर का। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। कोनिकल ग्लास है जिसकी हाइट जो है वो इक्वल है डायमीटर ऑफ इट्स रिम, यानी कि मैं अगर इसको अगर मैं टू आर अगर मैं मानता हूं तो फिर इसका रेडियस मुझे आर मानना पड़ेगा। तो इन्होंने मेरे से कहा है कि आपको थर्टी टू हंड्रेड।
आपको 3200 ड्रॉप ऑफ वाटर आपको लग जाती है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, 3200 मुझे वाटर लग रही है ड्रॉपलेट, चार बटे तीन है, बाईस बटे सात हो जाएगा। रेडियस मेरा कितना, एक बटा दस का, एक बटा दस का, एक बटा दस, ये सब किसके बराबर है, इसके वॉल्यूम के बराबर है, यानी कि ये हो गया एक बटा तीन, ये हो गया हमारा टू आर और ये हो गया मेरा आर स्क्वायर। तो मुझसे पूछ रहा है कि आपको ये बताना है कि हाइट ऑफ द ग्लास कितनी है, यानी कि रेडियस निकालो और उसको बेटा दुगना बस केवल हमें कर देना। मैंने कहा ये तीनों यहाँ से ये वाले कट जाएँगे, ये वाला जो आपका बेटा तीन है यहाँ वाले बेटा तीन से आपका कट जाएगा, ये वाला जो आपका पाई है इधर के बेटा पाई से आपका कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे आपके पास में बच रहा है बत्तीस इंटू चार और ये है बेटा आपका दो आर क्यूब। मैंने कहा दो को बेटा इससे काटोगे तो सिक्सटी फोर आर क्यूब का मतलब क्या हो जाएगा, तो आपने आर की वैल्यू कितनी निकाली है चार, तो आपके ग्लास की हाइट बेटा कितनी हो जाएगी उसी के हिसाब से आपकी हो जाएगी। तो four will be the answer of this question, four will be the answer of this. भगवान बहुत दिक्कत है यार, बोलने को तो जोश में जो है ना बोलने लगो यार, पढ़ाते पढ़ाते हल्का सा एक्साइटमेंट आने ही लगता है। अरे लेकिन बहुत सही नहीं है स्टिचेस ये जो पीछे लगी हुई हैं इसकी वजह से सही नहीं है एक्साइटमेंट दिखाना। आज कल ही शाम में भाई मैं हॉस्पिटल से मैं आया हूँ, उन्होंने कहा कि स्टिचेस, स्टिचेस सर आपकी फिर से सर ढीली हो गई हैं, उसको टाइट कराया है। अब एनेस्थीसिया का इंजेक्शन दे दे के यार टाइट होता है, दिमाग खराब हो जाता है। करो, the volume of right circular cone is equal to the volume of right circular cylinder. देखो बेटा पीछे वाला बेटा समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया है तो भी बेटा ये पता चल गया होगा कि आखिरकार आपको करना कैसे है। अब बेटा इसके अलावा मुझे तो कोई और तरीका नहीं आता है करने का, आपको आता हो तो आप लोग बेटा डिस्कस जरूर से कीजिएगा। करिए बेटा, what will be the answer of this question, इस वाले सवाल को आप बताइए आप, ये रहा आपके सामने। करो जल्दी।
What will be the answer?
बताओ बेटा क्या हो जाएगा, आप नहीं बता पा रहे हो तो आओ देखो। वॉल्यूम जो हमको दिया गया है यहाँ पे राइट सर्कुलर कोन का, बिल्कुल ध्यान से समझो। वॉल्यूम हमको यहाँ पे बच्चे जो दिया गया है वो राइट सर्कुलर कोन का है, जो कहा गया है कि इक्वल होगा एक दूसरे वॉल्यूम राइट सर्कुलर कोन के। बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। इसने कहा है जो हाइट और रेडियस है साइलेंडर का, मतलब पहला वाला जो साइलेंडर मैं मान लेता हूं उसका जो हाइट इन्होंने दिया है वो दिया है नौ, और रेडियस जो इन्होंने दिया है बीस सेंटीमीटर। अच्छा, तो इन्होंने पूछा है कि दूसरे वाले कोन की साइलेंडर की अगर मेरी हाइट जो है वो है मेरी एक सौ आठ, तो ये बताओ भाई रेडियस कितना। अरे देखो बेटा, पाई आर स्क्वायर यानी कि बीस इंटू बीस इंटू नौ बराबर हो जाएगा पाई एक सौ आठ इंटू आर के स्क्वायर के, यही तो हो जाएगा। अब आपसे मैंने कहा कि ये पाई से पाई ये काट दो पहले तो। दूसरी बात है कि नौ से इसको काट दो अट्ठारह बार। अच्छा, अट्ठारह बार जब तुमने इसको काटा है तो यहाँ पे ये वाला बेटा दस आ रहा है, ये वाला बेटा आपका बीस आ रहा है। कोन तो कहीं पे नहीं लिखा हुआ है। हाँ देखो पहला वाला यार कोन है, वही मैं कहूं कि यार कोन होना चाहिए था पहला वाला, कोई दिक्कत नहीं है, इसे एक बटे तीन कर देंगे। The height of the cylinder, अच्छा साइलेंडर की हाइट है ये, तो इधर वाला बेटा एक बटे तीन हो जाएगा, ठीक है, ये वाला बेटा वन थर्ड हो जाएगा। तो बेटा इसको जब मैंने यहाँ पे मैंने नौ से काटा अट्ठारह आया, दो से काटा तो फिर ये बेटा नौ आया, नौ को बेटा इधर से काटा मैंने, ये वाला कितना आ गया, तीन आ गया, तीन आ गया आपका, ठीक है। एक सौ आठ था, नौ से काटा बेटा बारह आया, बारह के बाद में बेटा मैंने दोनों दस दस से मैंने काट दिया यहाँ पे, तो ये सौ बच रहा है, तो फिर ये आया बेटा आपका तीन, और तीन से इधर पे बेटा ये वाला कट गया, तो आर स्क्वायर की वैल्यू बेटा दस इंटू दस बचेगी, तो आर की वैल्यू हमारी जो आएगी वो आ जाएगी दस। फिर से समझ लो, यहाँ पे बेटा बीस इंटू बीस इंटू नौ लिखा है, वहां पे बेटा मैंने नौ से मैंने काटा बारह बार गया, बारह को बेटा मैंने इधर से लेके मैंने चार से काट दिया, तो दोनों बेटा चार सौ की बजाय बेटा सौ बचे केवल, वो बेटा बारह बचा था, बारह को बेटा काटेगा तीन बचेगा, तीन को बेटा मैंने एक तिहाई से मैंने काट दिया था वहां पे, क्योंकि वन थर्ड क्या होता है आपका।
कोन का वॉल्यूम क्या होता है, one by three pi R square H, तो उससे मैंने काट दिया, तो फिर आपका आंसर आ जाएगा रेडियस टेन। रेडियस टेन देखो ऑप्शन नंबर फोर भी लिखा हुआ है, so option number four is the answer of this question. इसके बाद वाला बेटा सवाल लगाओ। अरे ट्रपीजियम आ गया है, लगाओ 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 लगाओ, देखते कौन कौन कर पाता है। What will be the answer of this question? What will be the answer of this question?
अब आओ देखते हैं what will be the answer of this question. भाई तुम लोगों का परफॉर्मेंस जो है वो बिलो का भी बिलो एवरेज चल रहा है, to be very frank, below का भी बिलो एवरेज चल रहा है। मैं बिल्कुल, मैं फ्रैंकली अगर मैं बताऊं आप लोगों को तो, है ना। चलो, हमें बेटा एक प्रिज्म एक दिया हुआ है जो कि ट्रपीजियम है। ट्रपीजियम के बारे में जानते हो? ये दो लाइन ऐसे हैं, दो लाइन बेटा बिल्कुल पैरेलल है। अब ये सब अब ऊपर जाके इससे यूं करके मिल जाएंगे, तो फिर ये ट्रपीजियम का ये वाला शेप ले लेगा। हमारे जो काम का शेप है वो एक्चुअली में ये वाला है, ये, ठीक। अब ट्रपीजियम की एक आदत होती है कि इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है बेटा area of base into height. तो area of base into height होता है। इसने मेरे से कहा है जो दो पैरेलल साइड्स हैं उनकी लेंथ है, तो बेटा दो पैरेलल साइड ऐसे करके मैं ट्रपीजियम के मैं बना देता हूं कि नीचे वाले की है दस, ऊपर वाले की है छः, और इसने कहा इनके बीच का जो अंतर है वो है बेटा पाँच, यानी कि ये भी है पाँच, ये भी है पाँच। मैंने कहा बेटा एक बात बताओ, ये अगर छः है तो इसको भी बेटा मैं छः मान लूं यहाँ से यहाँ तक? आपने कहा हाँ सर मान लूं। मैंने कहा बेटा एक और भी बात दी है कि ये वाला राइट प्रिज्म है तो आपका एक तरीके से यहाँ का और यहाँ का लेंथ बिल्कुल सेम होगा, तो इन दोनों को बेटा दो दो मान ले, तो बेटा छह ये है, दो दो ये हो गए, चार का मतलब दस हो गया टोटल। आपने कहा हाँ सर। मैंने कहा छह इंटू पाँच यानी कि बीच का एरिया हो गया है बेटा तीस, यहाँ का एरिया बेटा हो जाएगा आपका पाँच, यहाँ का भी एरिया बेटा आपका हो जाएगा पाँच, क्योंकि पाँच इंटू दो हो जाएगा दस, दस को बेटा आधा करेंगे तो इधर से भी जोड़ेंगे इधर से भी जोड़ेंगे, ठीक है। तो हमारा एरिया ऑफ बेस हो रहा है बेटा चालीस और इसने प्रिज्म का हमें दिया है आठ सेंटीमीटर हाइट, तो हमारा जो एरिया ऑफ प्रिज्म हो जाएगा वो थ्री ट्वेंटी सेंटीमीटर स्क्वायर होने के चांसेस हैं, सॉरी क्यूब होने के चांसेस हैं। तो तीन सौ बीस centimetre cube is the answer of this question. कौन से ऑप्शन में दिया है? Option A is the answer. इसको बेटा मैं और अच्छे से मैं लिखे दे रहा हूं बना के, जिससे आपको कल को अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लो तो फिर आपको चीजें नजर आए।
ये बेटा छह है तो ये भी छह है, तो ये दो है तो ये दो है, तो ये पांच है तो ये पांच है। इन दोनों का एरिया जो निकालेंगे ये है थर्टी, इन दोनों का एरिया जो निकालेंगे ये है बेटा पांच, और इधर का भी एरिया जो निकालेंगे ये है पांच, तो टोटल हो गया बेटा चालीस। अब एरिया ऑफ बेस को हम लोग बस केवल जो प्रिज्म होता है उसकी लंबाई से हम लोग बेटा मल्टीप्लाई करते हैं, जो है हमारे पास में आठ सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन बेटा करो, बस दो ही सवाल बेटा बचे हैं, करो, दो के बाद में खत्म है, कर ही डालो, करो अगला question, try to solve this question. What will be the answer of this question?
बताइए what will be the answer of this question. चलो बेटा अब आओ देखते हैं, and, uh, this might be the last question for today, might be the last question for today.
एक स्फीयर दिया है, एक हेमिस्फीयर दिया है जिसका रेडियस सेम है हमारा। तो ये कह रहा है ratio of their, uh, respective total surface area. तो स्फीयर का जो टोटल सरफेस एरिया होता है वो बेटा पाई आर स्क्वायर होता है। हेमिस्फीयर का बेटा जो होता है वो पाई आर थ्री पाई आर स्क्वायर होता है। अब इसने कहा है कि इसका जो है ना, अब आपको अगर रेशियो अगर बताना है तो बेटा सीधी सी बात है कि इसका रेशियो बेटा क्या हो जाएगा आपका, चार बटे तीन हो जाएगा। अब आपको अगर ये वाला फॉर्मूले अगर आपको आते हैं तो, तो अच्छ-, अच्छी बात है। अच्छा, बहुत से बच्चे ये भी कह सकते हैं कि सर हेमिस्फीयर का तो टू पाई आर स्क्वायर होता है। हाँ बेटा, ये कर्व्ड सरफेस एरिया होता है, लेकिन जब सेमीस्फीयर जब बनता है तो ये जो घुमाव है इसको हम लोग बेटा टू पाई आर स्क्वायर से दर्शाते हैं, लेकिन ये भी तो जोड़ना पड़ेगा टोटल में, तो एक पाई आर स्क्वायर बेटा इसकी वजह से जुड़ जाता है, है ना। चलो answer of this question, what will be the answer of this question, बताइए बेटा। ये वाली क्लास भी चलेगी, इसके बाद वाली जो बेटा आपकी होगी लगभग साढ़े पांच बजे के आसपास से, वो भी क्लास चलेगी आपकी। चलिए बताइए। चलो जो लोग नहीं बता पा रहे हैं वो लोग सामने देखेंगे। अगर हमें एरिया ऑफ ट्राइंगल दिया है वन वन सेवन सिक्स, तो फिर इसने कहा है कि जो करस्पॉन्डिंग आपका एटीट्यूड है और बेस है उसके बीच का जो रेशियो है वो है आपका एक बटा दो, यानी कि तीन एक्स ले लेंगे इसको और चार एक्स ले लेंगे रेशियो अनुसार। तो बेटा दो से इसको मैं काट दूंगा, छह आएगा, इस पूरे छह से मैं इसको मैं काट दूंगा तो फिर ये एक बार जाएगा, एक बार के बाद में बेटा चार मेरा हासिल बचेगा। चार को बेटा मैं सैंतालीस बार मैं नहीं ले जा सकता हूं, इसलिए मैं सात बार मैं बयालीस बार मैं ले जाऊंगा, और बयालीस बार बेटा ले जाने के बाद में मेरे पास में यहाँ पे क्या बचेगा आपका, फाइव बचेगा। लेकिन ऐसा कैसे हो गया यार, आ, ये क्या है, एरिया ऑफ ट्राइंगल है, एटीट्यूड ऑफ ट्राइंगल ये पूछ रहा है, एरिया ऑफ बेस है और करस्पॉन्डिंग एटीट्यूड है उसका, तो ये दिया है तीन, ये दिया है चार।
तो ये तो राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो एटीट्यूड ऑफ ट्रायंगल अगर ये पूछ रहा है 1176 है, तो 1176 को अगर मैं high half length into breadth अगर मैं करता हूँ तो फिर मैं 2 से 2 मैं काट दूंगा, वहां पे वो 2 बचेगा, 6 बच जाएगा। 6 से मैं काटूंगा एक बार में ये वाला जा पाएगा, 6 बार जाएगा, तो 6 के बाद में मेरा 5 बचेगा, 57 होगा, माफ कीजिएगा। तो ये आ जाएगा बेटा 196। एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपकी अगर 196 है तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, तो आपने कहा सर 14 हो जाएगी। तो मैंने कहा 3x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो फिर आपने कहा सर 42 हो जाएगी। मैंने कहा 4x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपने कहा 56 हो जाएगी। मैंने कहा ऑप्शन नंबर डी, आप लोग ध्यान से देखें, आपको 56 दिया हुआ है। टडम, आपका क्वेश्चन का आंसर आ चुका है, खत्म बस। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला वाला लगाओ, ईमानदारी से लगाओ, पहले सवाल की तो भैया फजीहत हो गई। ये रहा आपके सामने दूसरा सवाल, ध्यान से करें। करिए। What will be the answer of this question? जल्दी बताइए।
What will be the answer? आइए देखते हैं अब ये वाला सवाल कैसे होगा। मुझे दिया है बेस ऑफ किसी ट्राइंगल है, कोई एक ट्राइंगल है जिसका बेस हमें दे रहा है 15 सेंटीमीटर, हाइट दे रहा है हमें 12 सेंटीमीटर। ये कह रहा है हाइट एक और जो ट्राइंगल की है वो double the area having the base 20 centimetre, ठीक है ना। तो अब आप एक बात देखिए, एक और भी हमें त्रिभुज दिया गया है जिसकी ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है और इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो दुगना है, लेकिन आधार इसका कितना है, 20 है। तो मैंने कहा भाई एक बात देखो, पहले वाले का ये क्या हो जाएगा, बारह इंटू पंद्रह हो जाएगा। अच्छा दूसरा वाला ये जो कह रहा है ये दुगना है, लेकिन यहाँ पे ये वाला 20 है, तो इसकी वैल्यू हम लोग x मान लेते हैं, ये इससे कट जाएगा, ये वाला इससे कट जाएगा, 90 आना चाहिए, ये 20 है, ये 20x हो जाएगा। तो x की वैल्यू अगर मेरे को अगर निकाल के देनी है यहाँ पे 20 है ना भाई, हाँ 20 है, तो x की वैल्यू अगर इस वाली जगह पे निकाल के देनी है वो तो भाई साढ़े चार आ रही है, तो साढ़े चार का दुगना अगर हम लोग करेंगे तो फिर वो कितना आ जाएगा, 9 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो 9 centimetre will be the answer of this question, ठीक है। 9 सेंटीमीटर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा दिए गए आपके इस सवाल का। चलिए अगला करते हैं। बहुत सवाल हैं भैया, अभी तो दो क्लासेस लगातार आपके इसी की चल रही हैं, इन्हीं सवालों पे बहुत सवाल हैं, करिए।
बताओ भाई क्या हो जाएगा आंसर? चलो आओ देखते हैं। तीन साइड मुझे दी गई है, सोलह बारह बीस। इसने कहा है कि एरिया बताओ। वैसे तो भैया यहाँ पे लगेगा आपका हीरोज फॉर्मूला। अब हीरोज फॉर्मूला क्या होता है कि वो कहता है सेमी पेरीमीटर निकालो। सेमी पेरीमीटर बेटा नॉर्मल पेरीमीटर का आधा होता है, तो यहाँ पे अगर हम लोग बेटा नॉर्मल पेरीमीटर देखेंगे तो ये हो जाएगा अड़तालीस का आधा, यानी कि भैया चौबीस। और उसके बाद में बेटा ई वाला फॉर्मूला तुम्हारा लगता है, जहां पे कि एस लिखते हैं, फिर एस माइनस का ए लिखते हैं, फिर एस माइनस का बी लिखते हैं, फिर एस माइनस का सी लिखते हैं। अब ये ए बी सी क्या है? ये ए बी सी ऊपर दिए गए साइड है, जहां पे कि पेरीमीटर जो होता है उसी का फॉर्मूला होता है A plus B plus C upon two. ठीक है, अब आपने ये सब चीजें क्लास नवी में पढ़ी होंगी, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो फिर धिक्कार है आपके दसवीं पास होने पे।
अब इसको हम लोगों को अगर सॉल्व करना है तो फिर यहाँ पे बेटा यूं करके 24 लिख देंगे, 24 में से बेटा ए जाएगा यानी कि 16 जाएगा तो 8 आएगा, 24 में से बी जाएगा तो 12 आएगा और 24 में से सी जाएगा तो 4 आएगा। मैंने कहा बहुत ध्यान से इस वाली चीज को देखना, 12 इसके भी पास है, 12 इसके भी पास है, तो दोनों जने अपना 12 12 लेके निकल जाओ। बेटा ये दो छोड़ेगा तो फिर ये पकड़ लेगा, यानी कि 12 इंटू आठ आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि 96 centimetre square will be the answer of this question. लेकिन मैं ऐसे मैं कभी भी नहीं करता, क्योंकि मुझे ये पता है कि दुनिया में पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स नाम की एक चीज होती है और यहाँ पे ये जो रेशियो है ये 4 रेशियो 3 रेशियो 5 है, तो फिर ये आपके पाइथागोरियन ट्रिपलेट होंगे। तो फिर मैं सीधे से इसको हाफ सोलह इंटू बारह में कर देता और सोलह इंटू बारह करने पे भी यहाँ पे बेटा ये 8 बार जाता तो भी इसका आंसर बेटा 96 सेंटीमीटर स्क्वायर आता। अब ये वाली चीज बेटा मैं वर्बली में कर सकता हूँ। वर्बली जिन लोगों को नहीं पता है मतलब ये होता है कि मौखिक रूप से मैं इसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ, लेकिन ये मैं मौखिक रूप से मैं नहीं कर सकता था, इतना बड़ा मैं चाणक्य और मैं ज्ञाता गणित का नहीं हूँ। तो यहाँ पे हीरोज फॉर्मूला कभी भी लगाने से पहले आप लोग ये चेक कर लें कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट तो उन तीनों पे नहीं लागू हो रहा है। और पाइथागोरियन ट्रिपलेट बेटा हमेशा हाईएस्ट साइड के बगल वाली जो दोनों साइडें होती हैं, मतलब तीन आपको साइड दी होंगी तो सबसे बड़ी वाली छोड़ देना, बाकी दोनों का स्क्वायर करके देख लेना कहीं तीसरे के स्क्वायर के बराबर तो नहीं आ रहा है। इस चीज को चेक करने के बाद ही मैं ये, ये कलाकारी कीजिएगा, अन्यथा ये वाली कलाकारी करने की आपको कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये मैं आपको अपने दिल से मैं बता रहा हूं। अगला सवाल, जल्दी बताइए आंसर।
What will be the answer? What will be the answer? चलो आओ देखते हैं, देखते हैं भैया। इन्होंने कहा ये क्या हो रहा है, ये कैसे धब्बे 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 ये बनते जा रहे हैं। ये बोर्ड ये अपने आप ही ये छू रहा है या फिर इस कमरे में और भी कोई है मेरे अलावा? चलो आओ देखो भैया, इसने कहा है जो एरिया है ट्राइंगल का वो इंस्क्राइब कर सकते हैं एक सेमी सर्किल के अंदर में जिसका रेडियस है आर। भैया एक बात समझो, तुमने यूँ करके खींचा है ये एक सेमी सर्कल, मेरे पेन का कलर भी यार चेंज हो गया, ठीक है। तुम यूँ करके बना दो, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल होगा। तुम यूँ करके बना दो, ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल होगा। होगा कि नहीं होगा? आपने कहा हाँ सर होगा। मैंने कहा अब एक बात समझो, हाईएस्ट अगर बनाना है तो इसको हाईएस्ट पॉइंट पे यानी कि यहाँ से रेडियस आर ले जाओ, और ये वाला बेटा आपका टू आर हो जाएगा। यही तो सबसे बड़ा ट्राइंगल बनेगा, कोई ई वाला थोड़ी सबसे बड़ा बनेगा एरिया वाइज। एंगल बेटा सबका 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री एंगल बेटा इस वाले का भी बेटा 90 डिग्री एंगल मैं बना दूंगा और मैं इस वाले का भी मैं 90 डिग्री एंगल बना दूंगा, दोनों इक्वल थोड़े ही हैं, दोनों अलग अलग हैं। तो बेटा एंगल से एरिया का कोई भी लेना देना नहीं होता है। पहली बात तो ये रही जो मैं आप लोगों को मैं बताना चाह रहा था। तो आप यहाँ पे जो बनाओगे वो one by two R into two R आप जब करोगे तो दो से दो कट जाएगा। R square is the maximum area which can be inscribed inside a semi circle. अपने जीवन काल में ये वाली बात याद रखना। कहने को तो बेटा ये एक तरह की थ्योरम है, लेकिन मैंने आपको थ्योरम पढ़ाने से मना किया था, तो ये मेंसुरेशन का भी क्वेश्चन आपका बन जाता है। कैसी मेंसुरेशन? टू डी मेंसुरेशन, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। अगला करो। आज मैं कितना मैं तेज तेज में करा रहा हूं क्वेश्चन, ये लग रहा है कि थोड़ा सा धीमे हो जाऊं। टर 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 टर। बढ़िया गाना है भैया ये वाला, अतरंगी रे का गाना आप लोग सुनिएगा समय मिले तो। बताओ आंसर क्या होगा, what will be the answer of this question? What will be the answer? बताओ भैया बताओ।
आओ भैया देखते हैं, तुम लोगों से कोई भी क्वेश्चन यार लग नहीं रहा है, बड़ी दिक्कत की बात है। इसने कहा शेडेड रीजन का बताओ। पहली बात है यहां पे बेटा रेडियस क्या दिया हुआ है, ए, ठीक है। तो आप इसको बेटा ये वाला एरिया आप भूल ही जाओ, ये सेमी सर्किल है आपका पाई आर स्क्वायर बटे दो। अब पाई आर स्क्वायर बटे दो में से मुझे शेडेड निकालना है तो फिर मुझे इतना एरिया मुझे रिमूव करना पड़ेगा, और इसको अगर मैं रिमूव करूंगा तो फिर one by two into two R into R क्या मैं नहीं रिमूव करूंगा तो दो से दो बेटा कट जाएगा। तो यहां पे अगर मेरे को इस चीज को इन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर मुझे सेटअप अगर मुझे करना पड़ेगा तो आर स्क्वायर अपॉन टू को मैं बाहर मैं निकाल लेता हूं और ये यहां पे बच जाएगा पाई माइनस का वन, क्योंकि आर स्क्वायर तो बाहर चला गया। तो बेटा आर स्क्वायर की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर। तो A square upon two into pi minus one अगर मैं बाहर अगर मैं ऐसे करके अगर बेटा मैं खींच लेता हूं तो फिर ये मेरा आंसर हो जाएगा, यानी कि option A will be the answer of this question. बात समझ में आई कि नहीं आई, दिल से बताओ, ठीक है। चलो अगला देखें। टर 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 टर।
ये लो बताओ भैया, what will be the answer of this question?
चलो आओ देखें, ये पता नहीं है आज क्या हो रहा है। चलो इक्विलेटरल ट्रायंगल है ये, ये है मेरे पास में इक्विलेटरल ट्रायंगल। इसने कहा है जो एरिया है वो है ए और जो हाइट है यहां से लेके यहां तक की वो है इसकी बी। मैंने कहा ओके। तो इन्होंने कहा है बी स्क्वायर अपॉन ए क्या होगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा पहले ये मान लो कि ये वाली साइड है एक्स, ये वाली साइड है एक्स, ये वाली साइड है एक्स। आपने कहा सर मान लिया। मैंने कहा तो फिर ये बी बराबर किसके हो जाएगा? तो फिर आपने कहा कि सर ये बी बराबर हो जाएगा root three by two x के। मैंने कहा वेरी गुड। मैंने कहा एरिया क्या, root three by two x into root three by two x, क्योंकि मेरे को क्या करना है, बी का स्क्वायर अपॉन एरिया करना है, तो रूट थ्री बाई फोर स्क्वायर हो जाएगा। तो बेटा एक्स से एक्स कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, तो ऊपर पे आपके लिए क्या बचेगा, केवल एक रूट थ्री बचेगा। सो ऑप्शन तीन root three will be the answer of this question. अब पता नहीं तुम ये कैसे नहीं कर पा रहे थे, मैं ये वाली बात मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं, क्योंकि आप लोगों को मिनिमम इतनी चीजें आनी चाहिए। अगला करिए। टुरु टुरु टु, टुरु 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 टु, टुरु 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 टु। लाओ यार यहीं पे बना लो, पता नहीं क्यों वो काले काले रंग का हो गया। ये वाला बढ़िया क्वेश्चन है, इतना भी बड़ा नहीं करता हूं, बस ठीक है इतना। थोड़ा सा तो मुझे भी स्पेस चाहिए ना क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। करो भैया करो।
What will be the answer of this question? What will be the answer?
चलो आओ देखते हैं बेटा। दो कोसेंट्रिक सर्कल हैं जिनका सेंटर है ओ, रेडियस है उनका 12 और 3। तो मैंने कहा फिगर मुझे इधर में बनानी थी, एक मान लो ये है अपने पास और एक मान लो ये है। इन्होंने कहा है भाई साहब इसका है जो सेंटर है ये 12 है, यहाँ कहीं से सेंटर मान लेते हैं, और इसका सेंटर जो है वो 3 है। मैंने मान लिया। बी और C are the point of contact of two tangent drawn to circle 2, यानी कि सर्कल 2 कौन सा है, जैसे बेटा 3 वाला है। From a point lying on the circle 1, then the area of A B O C. मैंने मान लिया ये वाला पॉइंट यहां है, एक ये गया, एक ये गया, तो ये कह रहा है कि ये बताओ मुझे ए बी ओ और ये रहा सी, इसका एरिया क्या होगा। मैंने कहा देखो बेटा बहुत ध्यान से देखना, बहुत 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 ध्यान से देखना जो मैं करने जा रहा हूं। मैंने कहा कि तुम एक काम करो, तुम ऐसे करके तुम एक लाइन तुम एक खींच लो, इतना एरिया बेटा मार्क कर लो। आपने कहा सर कर लिया। मैंने कहा बहुत ध्यान से समझो कि यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, तो आपने कहा सर 12 है। मैंने कहा यहां की दूरी कितनी है, तो आपने कहा सर 3 है। मैंने कहा तो यहां की दूरी कितनी होगी, तो फिर आपने कहा सर 12 के स्क्वायर में से हम लोग 3 को हटा देंगे। तो मैंने कहा हटा देना, लेकिन पहले अभी ये बताओ कितनी होगी। तो आपने कहा सर 144 में से अगर हम 9 को माइनस करेंगे तो फिर ये बचेगा अंडर रूट 135। मैंने कहा वेरी गुड। मैंने कहा बेटा 135 अगर ये है तो इतना पोर्शन निकालने के लिए मुझे 1 by two into three into under root 135 करना पड़ेगा। आपने कहा हाँ। और मैंने कहा फिर बेटा ये भी पोर्शन निकालना है तो इसी चीज का मुझे बेटा डबल कर देना पड़ेगा, यानी कि ये तो कैंसिल हो जाएगा। आपने कहा हाँ। मैंने कहा बेटा ये 3 ऐसे ही लिखा रहने दो, और ये जो 135 है इसके ऊपर में थोड़ा सा बेटा एनालिसिस हम लोग क्या कर सकते हैं। आपने कहा सर कैसे कर सकते हैं। मैंने कहा बहुत ध्यान से सुनना फिर से बेटा, 15 और 9 करके क्या मैं इसे लिख सकता हूं 9 इंटू फिफ्टीन। आपने कहा हाँ सर। मैंने कहा बेटा 9 को बाहर खींचो तो फिर ये वाला बेटा 9 रूट पंद्रह बचेगा, जो कि मेरा आंसर बन जाएगा, यानी कि 9 रूट पंद्रह, यानी कि option B is the answer of this question. बस option B is the answer of this question. खत्म हो गया क्वेश्चन, कुछ करने को था ही नहीं मेरे भाई। तुम लोग खामखा में जो है ना चिंता कर रहे थे, चिंता मत करो, आराम से यार क्वेश्चन यार देखते चलो, करते चलो और हो जाएंगे बस, ठीक है। चलो <coughs> अगला करो। टर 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 र र र र।
करो इसको, करो, हिंदी वाला पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, करो। What will be the answer of this question? क्या होगा आंसर? चलो आओ देखो, देखो कैसे करेंगे इसको। बेटा हमें दिया गया है कि from a point P which is at a distance of 13 centimetre from the centre of a circle O radius R in the same place. यानी कि यहाँ पे बेटा एक जो ना सर्किल है, ये इसका सेंटर है ओ, यहाँ से बेटा आपका एक पॉइंट है, इस वाले पॉइंट का नाम है पी।
दोनों के बीच की दूरी है बेटा तेरह सेंटीमीटर। इसने कहा है कि दो टेंजेंट हम मारेंगे पी क्यू और पी आर, तो ये हो गया बेटा आपका पी क्यू मैं मान लेता हूँ, यहाँ पे ये वाली टेंजेंट जो मारी है इसको बेटा मैं पी आर मान लेता हूँ। ये बता रहा है कि पी क्यू ओ आर, मुझे एरिया बता दो कि क्या होगा। मैंने कहा कोई भी दिक्कत नहीं है, मुझे रेडियस के बारे में कहीं पे कुछ क्या दिया हुआ है पांच सेंटीमीटर का। बेटा ये समझो कि ये वाली लाइन है बेटा आप तेरह, ये है पांच, तो ये बेटा बारह हो जाएगी। आपने कहा सर आप रट के आए होगे, मैंने कहा अरे गधे, पाइथागोरियन ट्रिपलेट नाम की दुनिया में एक चीज होती है ना, तो दुनिया में उसी चीज का बेटा बार बार यूज करो जना, कम से कम तुम्हें बेटा पचास तक के पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स तुम्हें याद होने चाहिए। तो ये हो गया बारह, यानी कि अगर मैं केवल इतने पार्ट का अगर मैं एरिया में निकालता हूं तो फिर वो हाफ बारह इंटू पांच हो जाएगा। आपने कहा हाँ, और मैंने कहा इसी एरिया का फिर बेटा मुझे दुगना करना है तो दो को बेटा पहले ही काट दो, इन दोनों को बेटा मल्टीप्लाई करोगे ये सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। यानी कि option B is the answer of this question. Option B is the answer of this question. ये रहा इस वाले सवाल का जवाब, खत्म। चलो अगले पे आते हैं। देखा ये कोई हुई है नौटंकी, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि ये क्या नौटंकी चल रही है, लेकिन आज कुछ चल रही है। करो भाई, तुम लोग मत सोचो, करो आराम से करो।
What will be the answer? चलो आओ देखते हैं कि क्या होगा इसका आंसर। मेरे से कहा गया है कि इस वाले आपको ट्राइंगल का आपको एरिया बताना है। मैंने कहा एक बात देखो, पेन, पेन चाहिए, I need pen. आपको बेटा यहाँ पे देखो, ये जो लंबी सी लाइन है ये आपको बेटा कितनी दी गई है, 28। ये आपको बेटा कितना दिया गया है, 10। आपने कहा ठीक है सर। मैंने कहा मुद्दा ये है कि आपको आर क्यू पता करना है, तो आर क्यू का स्क्वायर जो होगा वो 28 का स्क्वायर माइनस 10 के स्क्वायर के बराबर होगा। आपने कहा हाँ सर। मैंने कहा बेटा 28 का स्क्वायर माइनस 10 के स्क्वायर को बेटा मैं 38 इंटू 8 क्या लिख सकता हूँ? आप थोड़े से आप कंफ्यूज हुए कि ये क्या कर रहा है, फिर आपने कहा लिख दो। मैंने कहा अबे गधो, ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर लिखा है तो फिर क्या मैं इसको A plus B A minus B क्या लिख सकता हूँ? आपने कहा अच्छा अच्छा अच्छा, अलजेब्रा में पढ़ा था हमने। हमने कहा तो भैया अलजेब्रा ही में क्या यूज करोगे क्या पूरी जिंदगी, और फिर पूरी जिंदगी रोते रहोगे कि हमारी कैलकुलेशन खराब है। ऐसा मत करो यार। यहाँ पे देखो अंडर रूट आ जाएगा अगर मैं इसको मैं आर क्यू में लिखूंगा। आपने कहा हाँ। तो मैंने कहा भाई ये वाला जो ना चार रूट उन्नीस आ जाएगा। आपने कहा हाँ। मैंने कहा भाई अगर मैं इसको अगर मैं ट्राइंगल मानता हूँ तो ये वाली चीज इसका बेस, ये वाली चीज इसकी लेंथ हो सकती है। आपने कहा हाँ। तो मैंने कहा इसको मैं हाफ चार रूट उन्नीस इंटू दस क्या लिख सकता हूँ? आपने कहा हाँ। मैंने कहा इसको मैं दो बार में काट के मैं बीस रूट उन्नीस क्या लिख सकता हूँ? आपने कहा हाँ। मैंने कहा बेटा बीस रूट उन्नीस तो मैंने लिख दिया है, लेकिन मुझे ऑप्शन में मुझे नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है? हम्म, क्योंकि भाई साहब ये अट्ठारह है, ये छः है, ये छः है, तो फिर यहाँ पे ये वाला बेटा छः जाएगा, तो ये वाला तीन बार कटेगा, तो ये वाला बेटा तीस बनेगा, इसलिए नहीं दिख रहा था। देखा कैसे करते हो बे तुम लोग, हाँ कैसे करते हो बे? मतलब टीचर गलत लिखे दे रहा है धोखे से, तो वो भी बैठे हुए देख ही रहे हो, मतलब शर्म हया कुछ लिहाज लिहाज रह नहीं गया है तुम लोगों के पास। मैं सच्चाई बता रहा हूँ, मैं भी हार चुका हूँ तुम लोगों से। खैर होगा, आज के लिए बेटा इतना ही रखते हैं, देखो है ना, काहे कि इतना बेटा बहुत हो गया है। अभी थोड़ी देर में मैं दोबारा से मैं मेंसुरेशन के आगे की क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस से लेके आऊंगा भाई। अभी थोड़ी देर में पंद्रह बीस मिनट का जाके गैप ले लो, हो सकता है उतने बीच में तुमको क्लास और स्टार्ट मिल जाए। वाईफाई Defence Exams के बेटा टेलीग्राम चैनल पे आप लोग बेटा फॉलो कर लेंगे। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर लेंगे तो आपको live classes, weekly test, unlimited access और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस, ये सारी चीजें मिलेंगी, जिसमें आपको टेस्ट एनालिसिस, मतलब बहुत सारी चीजें यार मिलती हैं। मतलब रोज रोज वही चीज बताओ। बारह महीने का आठ सौ सात रुपए प्रति माह के हिसाब से है, ट्वेंटी फोर मंथ का बेटा five eighty seven rupees per month के हिसाब से है। But you will get, definitely you will get discount if you apply my code ANPSIR. My code is ANPSIR. आपको बेटा मेरा कोड अप्लाई करना पड़ेगा, then you will get the discount. eight hundred seven वाला आपको बेटा सेवन ट्वेंटी सिक्स पर मंथ में और फाइव ट्वेंटी एट पर मंथ में मिल जाएगा। सो प्लीज डू अप्लाई। और देखो अनफेयर मीन्स से मत खरीदो subscription, I am repeating again and again. पहली बात है हमारा मतलब बताए नहीं कि लॉस करवा देते हो यार तुमको, तो क्या मैं बताऊं, दस बारह परसेंट के चक्कर में अपना लॉस करा लेते हो, मेरा क्या खाक कराओगे, मैं तो सैलरी बेस्ड हूं। तो आप अपना क्या कराते हो कि अनअकैडमी को जब पता चलता है आपने अनफेयर मीन से खरीदा है, आपका सब्सक्रिप्शन वहीं से ही कट जाता है। तो कृपया करके हजार पाँच सौ के पीछे ऐसी जो है ना छोटी मोटी हरकतें मत करें, शोभा नहीं देता है आपको। बहुत सारे ऑप्शंस हैं पेमेंट के अनअकैडमी पे, ऐसा नहीं है पढ़ाई सबका हक है, यहां भी देखो फ्री में पढ़ाया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि कोई तुमसे फ्री की शिक्षा छीने ले रहा है, लेकिन आपको टेस्ट भी होता है, बहुत सारी एक सिस्टम नहीं मिल पाता है। YouTube is not a system. YouTube में मैं ही हूं, मैं ही बैठे बैठे मैं कोई मैं देख रहा हूं, पिंट से जो ना यूं करके बजता है कि आ गया है भैया नया गाना, और मैं जाके मैं गाना मैं देखने लगता हूं। तो सिस्टम नहीं है वो। तो उस सिस्टम के अंदर आने के लिए एक नॉमिनल सी एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्रिप्शन ले लेना, लेना तो हर कंडीशन में ANPSIR यार कोड भी यार लगा देना। आज की क्लास देखने के लिए धन्यवाद आप सबका। देखिए आप लोगों के क्या दिन आ गए हैं कि टीचर आपको धन्यवाद दे रहा है कि आपने मेरी क्लास देख ली। तो thank you very much, thank you for joining me. Like करके जाना, चैनल को कम वक्त सब्सक्राइब कर लो। Thank you very much. अभी मैं मिल रहा हूँ आधा घंटे के अंदर दोबारा से।